तो आज की डेट है 18 जून ऑफ 2019 और यहां हम डिसकस करते हैं वो सारे इंपॉर्टन आर्टिकल्स जो आग के एक्जाम परस्पेक्टिव से काफी ज्यादा इंपॉर्टन होते हैं तो चली देखते हैं कि वो कौन से आर्टिकल्स है जो आज हमें डिसकस करने हैं उससे पहले उ उर्कमिनिस्तान मनत उसी के सासाथ आपको अगर याद होगा कलम एक आर्टिकल्स डिसकस कर रहे थे सेंट्रल एश और इंडिया से लेटेड तो वहां पर हमने अश्चगाबाद अग्रिमेंट के बारे में डिसकस किया था तो वह जो अग्रिमेंट था उसका जो नाम है वो कि डॉक्टर और पेशिंट की रिलेशन्शिप में क्या हमें आपे फोकस करनी की जुरत है फ्यूचर में और उसके साथ साथ यहाँ पे कौन-कौन से अमेंडमेंट से हम ला सकते हैं तो वो साही चीज़ों को जो हम डिसकस करेंगी इस आर्टिकल में नीचे वाला आर्टिक कि हम मानल स्कावेंज को एलिमिनेट करना चाहते हैं लेकिन आज तक हमें वो सी ओन पेपर अचीव कर पाया है लेकिन जो है रियाल्टी में कभी अचीव होई नहीं पाया है इवन बहुत साथ न्यूस आर्टिकल हमने यह भी पड़े थे जहाँ पर जो है इवन जो खुद क कि जो गर्मन सरकार है वो जो है यहाँ पर बहुत साथ लोग को एंप्लॉय करता है मानल स्कैवेंजिंग में और कोई भी जो प्रटिटिव गेस उन्हें प्रवाइड नहीं करता है तो ऐसे भी न्यूस आर्टिकल हमने और पड़े हुए हैं तो उस सब चीजों का हम डिसकस कर सकते हैं जिससे जो है यहाँ पे इंडियो प्रशिविक रिजन में हमारा जो प्रॉमिन सब्सक्राइब बढ़ सकता है अगर आप एक बार रिवाइज करना चाहते हैं तो इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि यहाँ पर जितनी कंट्री से उनके साथ काफी असाइन से हम क्ल् काउंटर करना है हमें इस एरिया में क्योंकि वह जो है एक स्ट्रिंग औफफ पोल्स आहां पे क्रीट करना है इंडिया के आसपास तो उसे काउंटर करने के लिए इस ए यह पर हमें अपना फोकस बढ़ाने की जुरत हैया अफ्या कर दोड़ा बुटोष क्या किया लग रि चार सवल उठाए गए है और जैसे कि उसके finances related क्यों हम collaborate नहीं कर रहें बाकी countries के साथ तो इससे क्या खर्चा आने माला है तो उन सब चीजों के बाइर में जो है हम discuss करेंगे इस article में नेक्स्ट पेज पर यह वाला आर्टिकल जल मिनिस्ट्री से लेटेड़ है आप जानते हैं कि existing जो मिनिस्ट्री से आप पर वाटर सैंटीशन की तो उन सब को मर्च करके आप नई मिनिस्ट्री बनाए गई है अब इसका एम यही है कि आप पाइप वाटर जो सबको देंगे लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम होती है अगर कोई आप एडिशन लेना है तो इंटेग्रेटेड माना में लिया जाएगा तो उसके बार में हम डिसकस करेंगे इस आर्टिकल में नेक्स्ट यह वाला आर्टिकल वे इसलिए हॉंग कॉंग से लेटेड़ है यह हमने एक्ष़ली वर्ल्लीव बहुब बार डिसकस किया हुआ है जिसकी आप आप जानते हैं कि एक्सटिशन बिल्ड जिसको यहाँ पर अपोस किया जा रहा है हॉंग कॉंग में तो इक और बात यहीं बतार जा रही है कि हॉंग कॉंग में इससे पहले बहुत सरे प्रटेश्ट ह हो चुके हैं एक सबसे आइकॉनिक था वह यहाँ पर अम्रेल एवल्यूशन था जो कि 2014 में वह था तो उसी के बार में यहाँ बताया जा रहा है चाहिना को जो रूल है काफी जादा जो है यहाँ पर डिक्टोरियल रहा है तो यहाँ पर बेसिक चीज़ों हमें पता है लेक सबसे भी बात करेंगे कि आपर रीसन केस वह था जहाँ पर एक आमी को बना दिया गया था अभी फिलाव में छोड़ दिया गया है लेकिन यहाँ पर समझना आपको यह है कि ऐसे बहुत सारे लोग है जिन पर यहाँ पर इखिस्टिंग करता था फीचर उसे कम्प्लीलिट हटा दिया गया है इवन हमने एक आर्टिकल में डिसकस करेंगे इस आर्टिकल में अब जैसा कि आप जानते हैं कि हर वीडियो में डिसकस करते हैं तो आज ही कन्टरी का नाव है मेहीको तो इसकी लोकेशन आप याप डेख सते हैं इस ही क्याप्टल भी देख सते हैं मेहीको सिटी है और एक और चीज़ नोटिस की जै कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो यहाप पास करता है इससे अगली बात करते हैं कि इसकी करण से की तो वह है मेक्सिकन पीसो पहला आर्टिकल यहाँ पर है डॉक्टर प्रटेस्ट इलेटर तो इस पूरे आर्टिकल का एसेंस यही रहने वाला है कि डॉक्टर और पेशिंट की जो रिलेशनशिप है उस पर हमें काफी जादा जोए फोकस कभी किया नहीं है अगली बात करते हैं कि यहाँ पे जो है किस तरीके से हम इनिशिएटिव ले सकते हैं ताकि जो रिलेशनशिप है यहाँ पे countrywide strike को यहाँ पे बोला था अब आपको समझना है कि यहाँ पे हमें जरुरत है कि एक national law होना चाहिए ताकि जो है hospitals में ऐसे वालेंज देखने को ना मिले तो even West Bengal along with almost 19 stage उन्होंने यहाँ पे prediction of Medicaid Services Personal and Medicaid Services इंसके बार में यहाँ पे बात किये ताकि जो है physicians के खिलाफ कभी यहाँ पे attack ना हो सके अगर अभी कभी ऐसा होता है तो jail term हो सकता है तीन साल का और यहाँ पे fine भी लिवी किया जाएगा almost 50,000 के लिए इस body के बार में आप जान सकते हैं जिसका नाम है Indian Medical Association तो यह basically एक body है जो रिप्रेजन करता है यहाँ पे जो doctors है उनको और उसके साथ उनको जो यहाँ पे इंटरस्ट है उसे जो अफोल करने का काम यह body करता है इससे establish किया था 1928 में लेकिन इसके ओपर भी काफी ज़्यादा सवाल उठाया जाते हैं पिछले 5-6 सालों में इसके ओपर भी acquisition किये गए हैं कि यहाँ पर काफी सारे scams देखने को मिले हैं इसीवच्छा डॉक्टर और patient के बीच में जो relation है उसे improve करने में जादा काम कुछ कर भी नहीं पाया है अगली बात करते हैं कि यहाँ पर सबसे पहले हमें जरुरत यह है कि अगर यहाँ पर डॉक्टर स्ट्राइक पर चले जाते हैं तो यहाँ पर जो लोग है यहाँ पर patient उनको जरुरत है तो शायद जो अभी भी इतने कंड्यूसिव नहीं है और government और अगर यहाँ पर public hospitals की बात करते हैं वहाँ पर जो है अभी इतना अच्छा नहीं है लेकिन अगर यहाँ पर डॉक्टर स्ट्राइक पर चले जाएंगे तो पूरी जो condition और जादा जो यहाँ पर जरुबल हो सकती है इवन अगर हम बात करते हैं हमारी जो country में हॉस्पिटल से वह काफी ज़्यादा ओवर क्रावडी नजर आती है अन्हाइजनिक फैसलिटीज है इवन जो स्पेशलिस है उन्हें मेट करने के लिए आपको बहुत देर तक जो वेट करना पड़ेगा अगर एक institutional violence भी यहाँ पर नजर आ रहा है और इसका एक रीजन यह भी है कि हमारी country में हम doctors को जो है godlike status देते हैं अब यह backfire भी उसी तरीके से करता है कैसे जैसे कि अगर कोई patient जाता है hospital में उसको बताए कि जो doctor यह godlike status उसको दिये दिया है अगर वो feel हो जाता है या फिर मान वो अपनी responsibility को ठीक से यहाँ पर नहीं कर पा रहा है तो कही ना कई वो उस पर doubt करेगा तब obviously बात है कितना emotional charge जो person है वो यहाँ पर कोई ना कोई गलत काम कर देगा अब इस चीज़ को handle करने के लिए जो यहाँ पर medical practitioner है उनके पास जो है correct जो acumen होना चाहिए ताकि कैसे जो ह यहाँ पर नए जो लोग आते हैं वो इसे handle नहीं कर पाते हैं उनकी कोई गलती नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो ऐसी training दी भी नहीं जाती है when it comes to कैसे compassionate होने की जुरत है क्योंकि उन्हें जादा तर नहीं पता होता है कि कैसे हमारी जो society हो थोड़ी सी अलग है उसे कैसे handle करन है उसके बार में हमने कल भी डिसकस किया था कि अलग से हम यहाँ पर training course की बात भी कर रहे थे ताकि जाद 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 है उन्हें हम और जाद सेंसिटाइज कर सकते हैं एक और चीज़ आ पर बताई जारी है कि यहाँ पर हमारा जो health care का जो system है काफी जादा complex है और उसी से जादा complex है यहाँ पर relation patient और यहाँ पर doctor की बीच में इवन यहाँ पर जो जो गॉर्प्राइटाइजिशन हो रहा है मतलब यहाँ पर जो है काफी दा टाइम लगता है कभी-कभी यहाँ पर जो है under testing हो जाती है patients की कभी-कभी over testing होती है उस पर fees काफी जादा लगते तो इन सब चीज़ें पर फोकस करने की जुरत है इवन यहाँ पर doctors भी जादा कुछ करने ही पाते हैं क्योंकि जिस hospitals में काम करने वहाँ पर infrastructure इतना strong नहीं हो पाता है तहां कि जो complete justice कर सके patients को तो इस पर doctors की भी जादा गलती नहीं होती है कभी-कभी infrastructure जो है व जो emotional charge of patients तो उनको जो है आप ठीक से handle किया आजा सके यूंकि अभी भी देखने को मिला है कि यहाँ जो हम बात करते हैं डॉक्र रिलिशन्शिप की वह काफी जो है paternalistic है मतलब यहाँ पर जब आपको किसी patient को बताना होता है उसकी बीमारी के बारे में तो हम अभी भी काफी पाते हैं तो वह साइच चीजों पर जो काफी काम करने के जुरत है और यह रिसेंटली incidents हुआ है NRS में तो वह जो एक trigger point की हम देख सकते हैं कि हमें इस चीज़ों पर इरिया या डोमेन पर फोकस करना शुरू कर देना चाहिए अगला आर्टिकल यहाँ पर हम बात करेंगे manual scavenging की और इसका जो recent context में आपको बता चुका हूँ कि गुजराज में बहुत सरे manual scavengers जो है उनकी यहाँ पर death हुई है तो आर्टिकल में बताया जा रहे कि यह ऐसा catalyst काम कर सकता है ताकि जो यहाँ पर government अपने कान खोले है और अगली बात करते हैं कि यहाँ पर हमने बहुत बार कोशिश की है कि यहाँ पर जो पूरा culture यहाँ इस तरही के सब्सक्रिमिनेशन होता है manual scavengers के साथ तो उसे यहाँ पर रोखने की कोशिश करते हैं एवर सिंस यहाँ पर independence के हम बात करते हैं इवन महात्मा गांदी जैने कितने यहाँ पर चीज़े की थी ताकि यहाँ पर discrimination हो रही हो से यहाँ पर रोखा जा सके लेकिन इवन यहाँ पर हमने एक जो नया mission शुरू किया था सवज भारात mission तो उसमें एक important पारामीटर था कि क्योंकि सबसे important जो आक्ट है जो आप यहाँ पर देख सेते हैं prohibition of employment as manual scavenger and the Rehabilitation Act of 2013 इस act में साफ साफ लिखा है कि यहाँ पर जो मैनल scavenging है उसे यहाँ पर completely government को भी sound तरीकी से सोचना होगा जब वो rehabilitation कहते हैं तो उसे कैसे वो achieve कर पाएंगे तो उसके बार में और सोचने की जूरत है क्योंकि rehabilitation as a word यहाँ पर papers में लिखना काफी आसान है लेकिन rehabilitation में क्या क्या चीज़े आ सकती है कौन-कौन सी चीज़े practically possible है उसकी बार में सोचना भ यहाँ पर उसको पुरी तरीकी से monitor करने के लिए आपे national commission for सफाई करमचारी तो यह जो है इन्हें monitor करते हैं लेकिन अगर आप देख रहे हैं कि manal scavenging अभी हो रही है बिना किसी protective gates के तो obviously बात यही है इसका मतलब कि यह जो commission है ठीक सा अपना काम नहीं कर रहा है उसके साथ स आपने बहुत सारी innovation किये कि आप मेकनाइज cleaning system लेकर आए हैं लेकिन अभी भी बहुत सारी जगाओं पर इसे implement नहीं कर पाए हैं अगली बात करते हैं कि यहाँ पर इवन गुजरात में जो सफाई कामदार development corporation उनने यही बोला है कि यहाँ पर जो no longer यहाँ जो CY से वो clean किया कि यहाँ पर जिस तरीके से reporting की जाती है उसमें आज ज़्यादा लोग तक यह पहुच भी नहीं पाते हैं उसका एक example यहाँ पर देख सेते हैं कि यहाँ पर 2011 का जो social economic census हुआ था उसमें महाराश्रा में सबसे ज़्यादा यहाँ आपको मैनल स्केवंजर दिखेंगे लेकिन अगर हम बात करते हैं on papers की तो on paper में इससे भी जादा लोग आपको नजर आएंगे लेकिन अब जब हम बात करते हैं कि जब payments cash payment के हम बात कर रहे थे और कितने लोग को यहाँ पर identify किया गया है वह काफी कम मातरा में किया गया है तो कहीना कि आपको समझना है कि जिस तरीके स equipment provide किये जा रहे हैं उनकी safety का जोए काफी ध्यान रखा जा रहे है कैसे यहाँ पर उनको gloves दे जा रहे है mask helmet और यहाँ पर seever cleaning machines भी provide की जा रहे है Delhi में उसी चीज़ को हम यहाँ पर पूरे country में implement कर सकते हैं क्योंकि जो है हमें सोचना पड़ेगा कि यहाँ पर हर community के जो समाल करना चाहिए अगर वो लोग यहाँ पर कोई technology का समाल कर रहे हैं तो उनके साथ यहाँ पर strict punishment देनी चाहिए उसके साथ फाइनली यहीं बताया जा रहे है कि स्वच भारत जो है उसके एंबिटर मैनल स्कावेंजिंग आता था लेकिन उस पर इतना focus नहीं किया गया अग लेकिन उससे पहले समझते हैं कि क्या-क्या और इशुजर मैनल स्कावेंजिंग युमन राइट को ही वाईली लाइट करता है उँवन अंगर बात करते हैं कि उनको जो है इन लोग्स के बारे में नहीं पता है अब यह अग्ड़ान 16 अवार्ण हें इस बाहरे में पता होग अगली बात करते है कि जिस तरी कि वो प्रोफिशन में उसमें काफी जादा जो उक्यूपेशन हजाड है योगि आप अगर कभी ऐसे एरिया में उतरते हैं तो बहुत सरी डिसीज जो आपको हो सकती है बात को करने के लिए उनको जो पेशने पर यो काफी कम मिलता है अगला यहाँ पर टाइम लाइन देख सकते हैं लेजिसलेशन की इवन जो अमारा समविधान है उसे बहुत सारे आर्टिकल यहाँ पर बताते हैं कि हमें राइट टू इक्वालिटी प्रोइट करना है यहाँ पर प्रोइबिट करना है और एनी काइन डिस्क्रिमिनेशन बेस् उसके बावजूद जो हमने आपे भली लॉक को लेकर आ गए हैं लेकिन उसकी कभी भी एफेक्टिव इंप्लेशन हम नहीं कर पाए हैं अगला जो मैंने आप बताया था आपको एक एक एक्जामपल तो उसका जो है बेसकली एक बेस्ट प्राक्टिस कर आप देख सकते हैं क केरला में जो है कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पर एक रोबोट बनाया है जिसके बार में पताया था बैंडी कोट तो उसको यूज करेंगे यहाँ पर सीवेज क्लिनिंग में लेकिन ऑविसी बात है इसे आल ओवर इंडिया में इंप्लिवेंट करें में थोड़ा सा टाइम कर सकते हैं सबसे बहले हम जानते हैं कि यह जो पूरा इंडियन स्पेस्टेशन के हम बात करें उसमें कुछ important factors क्या है तो आपको सबसे बहले यह समझना है कि हमने एक दिन में डिसाइड नहीं कि या फिर मूव कर रहा है तो उसके लिए काफी experiments औरडी हो चुके हैं उसके लिए फैनासिक शुरा थी वह उसका समाल कर चुके हैं लेकिन उसके सासा बोला जा रहा है कि जो स्पेस्टेशन हम बनाने वाले हैं वह गगन यान जो मिशन है जिए आपर मैं लोग को आप भेजन होने वाली है लेकिन उसका जो अभी तक नहीं आया है तो उसी संदर में आप बुला जा रहा है कि इस वक जो है इस रो तयार नहीं किसी भी करने है अब सबसे बहुत हैगी हम यहां पर फिरसी प्रिख्र वींट कियो लगाने के लिए अफ्नियों किन यह क्यों गानी घ्रीमेट कीया हुए अब यह मदद लेन के लिए कर सकतें आप सबसे पहले इंप्रेंट रायँ है और लारे इस Experimentation की बात की जारी है, अब इस Experiment का फायदा यह होने माल है कि हमारी जो Knowledge है Astronomy में, Metrology, Biology और Medicine में, तो वो काफी जादा Improve हो जाएगी इस Experimentation टेकनिक के साथ, तीसरा कोशन पूछा जा रहा है कि यहाँ पर जो बाकी International Space Station है, उसका वेट काफी जादा होता है, और बहुत जादा य इंडिया जो प्रपोस कर रहा है, ट्वेटी टन का Space Station, जो सिर्फ यहाँ पर इस Astronomy को help करेंगा 15 से 20 दिन के लिए, तो यह काफी जादा गलत हो सकता है, क्यों कि इससे पहले भी इस दो ने काफी Mission launch किये, लेकिन जो है, उसकी जो स्कोप है, वो काफी लिमिटेड रहे थी है financially viable ना हो, लेकिन अगर यहाँ पर collaborate करते हैं, तो बाकी countries के साथ यहाँ पर finances भी move करेंगे, technology move करेंगी, तो काफी अच्छे हम चीजों को implement कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बोला जारे कि अगर मान लीजे हम दूसरी country के साथ collaborate नहीं कर रहे हैं, अपनी country में जो private sectors है, उनके की जारी है इस article में, अगला article यहाँ पर claiming the India, Indo-Pacific region के बारे में हैं, तो यहाँ पर बताया चारे है कि इंडिया को जो है, एक नया narrative बनाने की जरुए था इस पर ले रीजन से लेटर, अब जानते हैं कि यह जो पुरा region है काफी दर न्यूस में भी रह था और काफी important भी है, एक important चीज़ हमने discuss की थी सागर के बारे में, जिसके अंदगरत हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि यहाँ पर security and growth of all in the region, अब यह जो है इस पूरे aim के साथ हमारी country कोशिश कर रहा है कि जितने भी यहाँ पर island nations है, उनको इंटेगरेट कर सके, उसके साथ यहाँ बात करते हैं कि यहाँ पर काफी जादा मातर में बढ़ रहा है, इसलिए आर्टिकल में suggest किया जा रहा है कि यहाँ पर bilateral, trilateral और quadrilateral है, तो वैसे यहाँ पर relations को शुरू कर देना चाहिए बाकी countries के साथ, इवन यहाँ पर जो हमने blue economy and resource resilience initiative शुरू किये हैं, इसके अंदगरत हम यहाँ पर इस कि हमारी country का operation reach है, उसे यहाँ पर बढ़ाने की जुरूत है, operation reach इंप्रूव करने के लिए जुरूत है कि हम सारी countries के साथ बातचीत करना शुरू का relation बढ़ा है, अपनी खुद की technology से उन्हें develop कर सके, ताकि कोई भी छोटे मोटे islands है, अगर उन्हें कभी जुरूत पढ़े ह हमारी तो हम उन्हें यहाँ पर प्रॉइट कर सके वह सारी facilities, अगली बात करते हैं कि हमारा एक project है, जिसका नम है सागर मौला प्रोजेक्ट, इसके अंदर हम अपने पोर्ट से उन्हें यहाँ पर डेवलप कर रहे हैं, तो इसको और जाने की बात की जारी है, अगली बात कर coastline है काफी बड़ी है और यहाँ पर focus करना भी काफी important है, कल भी हम discuss करें कि इसका आजपास की data है यह हम collect भी कर रहे हैं, ताकि हम importance or decision लिया पर ले सके, अब बात करते हैं सागर मौला प्रोजेक्ट की, तो ऑगस 2003 में एंडी की जो सरकार थी तब अतल ब्यारी वाच्ट पर तो उन्हें इस प्रोजेक्ट को launch किया था, उसके बाद यहाँ पर इसका फिर नाम चेंज होगे, जब सरकार चेंज होगे, जिसका नाम था National My Time Development Program 2005, उसके बाद फिर यहाँ पर जब नई सरकार रही 2014 में, तो उन्होंने फिर से इसको सागा माला की तरह launch किया, अब इसकी इसके आसपास कोई इंडस्ट्री जो इंपॉर्टन है उसके डेवलप करना, ताकि वहाँ से जूबी प्रोडॉक्ट्स हो रहा है, तो उसे जो हम यहाँ पर एक्सपोर्ट कर सके, तो उस पर फोकस किया जा रहा है, उसके साथ यहाँ पर कोस्ट लीग रहा है, जो कमिटी र existing best practices है, जिसके आप नीची देख सकते हैं, जिसके यहाँ पर लिखा हुआ है, महराष्ट्रा में, इवन यहाँ पर स्वाजल, यहाँ पर जीतने भी best practices है, उनको जो हम यहाँ पर on a larger scale implement कर सकते हैं, स्वाजल स्कीम के वारे में आप जान सकते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि क government देता है, उसके बाद community 10% देता है, local villages को भी आपे include किया गया है, तो इस तरीके से completely decentralized कर दिया गया है, पूरे initiative को, लेकिन जो पूरा power है, यह अभी भी ministry of drinking water implement करेगा, तो उसी तरीकी model की बात करने हैं, आपे across the country, एक और बात करते हैं कि even हमारी country में, बहुत सरे states में water crisis दे apply भी हो सके, अब यहाँ पर उसके लिए सबसे important यह है कि आपे local participation को बढ़ाने की जूरत है, तो इसी वाज़से household or community based storage की बात कर रहे हैं, हम rain water harvesting की बात तो करते ही है, लेकिन यहाँ पर हम community level पर करना शुरू करेंगे, तो ज़्यादा मातर में water हम collect कर पाएंगे, even जो drinking water scheme यह काफी important रहेगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी states है, यहाँ पर drinking water भी यहाँ पर अलबल नहीं नजर आता है, अगली बात करते हैं, हम more crop per drop पर focus कर रहे थे जिसके अंदगत, यहाँ पर कम water में जो है, यहाँ जादा efficiency यहाँ पर productivity के हम बात कर रहे हैं, तो ऐसी scheme से म होई भी अगर हम scheme लेकर आते हैं, यहाँ पर water management से related, तो सबसे बड़ा important role यही रहने वाला है कि कैसे हम यहाँ पर awareness raise कर पाएंगे, और लोगों की behavior है उसको change करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर water को हम काफी अलगी तरीके से यहाँ पर waste करना शुरू कर देते हैं, हम लग सनल लुआ है, जिनको यहाँ पर पकड़ लिया गया था और बोला गया था कि एक foreigner है, लेकिन इनने recently यहाँ पर lease कर दिया गया, लेकिन उसी तरीके से बहुत सारे important चीज़ां यहाँ पर हुई है, जैसकि हमने discuss किया था, citizenship amendment bill के बारे में, तो उसमें भी काफी जादा minority उनको हैं, इसी वाँ से आपे 1985 पे असाम record साइन हुआ था, उसके बारे में हम आगे और जानेंगे, लेकिन आपे पूरा focus यह था, कि असाम के जो native लोग है, उनके जो cultural identity है, उन्हें जो पूरे aim है, उन्हें जो यहाँ पर हिंडर नहीं होना चाहिए, इवन कफी तर न्यूस में यहाँ पर section 6, उसके बार में हम यहाँ आगे बात करने वाले हैं, अगर बात करते हैं आप इंटरनाशनल लेवल पे, तो इंटरनाशनल लेवल पे आपे confirm किया जाता है, कि यहाँ पर आप किसी की nationality उससे नहीं चीन सकते हैं, तो उसी के बार में काफी तर फोकस किया जा र कि आप फोईनर हैं या नहीं हैं, यहाँ पर हो यह रहा है कि अंधादुन तरीके से जो है, अगली बात करते हैं हम यहाँ पर आसाम एकॉड की, 1985 में साइन हुआ था, एक Memorandum of Settlement था, किसके बीच में, Government of India के बीच में, और यहाँ पर आसाम मोव्मेंट के जो लीडर्स थ यहाँ पर बहुत सालों से आप आसाम एकुडेशन चली रहा था, कुछ उनकी डिमांड से कि जो आप फोईनर से आपे 1971 के बाद आएं उन्हें यहाँ पर डिपोर्ट कर देना चाहिए, उसके सहासाद यहाँ पर economic development होनी चाहिए, और जो लोकल पीपल है, उनकी जो यहाँ यहाँ पर linguistic rights है, और यहाँ पर cultural rights है, उन्हें यहाँ पर uphold करने की बात की गई थी, और specifically यह clause 6 जो है, उसमें आपर बताया गया था, अब चलते हैं यहाँ पर page 1 की तरफ, page 1 पर यहाँ पर जो डॉक्टर्स की जो प्रटेस्ट चल रही थी, उसके बार में आर्टिकल आया अगला question है कि बताइए कि वह कौन सा state है, जिसने lowest rate किया है when it comes to female workforce participation in periodic labor force survey जो recently released हुआ है, तो इसमें जो है सबसे कम मातरा जो देखने को मिली है, वो आशली बिहार में देखने को मिली है, periodic labor force survey के बार में ने बहुत सर बात जो है 801 पेज पर डिसकस किया है, तो उसके बार म का participation rule area में काफी drastically यहाँ रिड्यूस हुआ है, तो उसके बार में trend के बार में जो है आपर सवाल पुछा गया है, अगले हाँ बिहार से related एक और news यह है, यहाँ पर हमने कल भी डिसकस किया था AES की जो disease यान की acute encephalitis syndrome, तो उसकी जो यहाँ पर तादात हो काफी ज़्यादा बढ़ गई है, चिल्ड्रेंस वे इससे सब ज़्यादा एफेक्ट होते हैं, सिम्टम्स किया है, वह आप यहाँ पर देख सकते हैं, रिजन में इस देखा था कि जब इसका comparison किया जा रहा था, यहाँ पर विएतना में same problem देखने को मिले थी, अब वहाँ पर लीचीज की जो आउट्रेक काफी ज़्यादा नजर आते हैं, और इसका एक important reason यह होता है, कि अगर यहाँ पर जो चिल्डरन है, उनके अंदर यहाँ पर काफीजा माल nutrition नजर आती है, तो सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर vulnerable हो जाते हैं, वो इस पर लिए disease के लिए, अब government ने इसके लिए step हैं, कि सबसे पहले तो यहाँ पर free vaccines प्रवाइड कर रहे हैं, और काफीजा जो health centers उन्हें आप एंपार किया जा रहा है, अगला कोशन है कि बताईए कि वो कौन सी country है, जिसने recently new bank नो और 30,000, 20,000, 50,000 की denomination की, क्योंकि वहाँ पर काफीजा hyper inflation देखने को मिली है, तो यह actually अगला आटिकल में यही बताए जा रहा है, कि यहाँ पर number of warheads reduce हो रहे हैं, लेकिन when it comes to the efficiency of those warheads, वो काफी जादा बढ़ गई है, मतलब technological advancement and modernization जो है, वो काफी जादा बढ़ गया, मतलब अब पहले जो काम 100 nuclear warheads करते हैं, वो अब यहाँ पर एक ही कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर इतनी तरीके से modernization की गई है, तो उसी का example दिया जा रहा है कि US और Russia जो है, उन उनकी जो technologies अब समाल करते हैं, काफी जादा और जो detroiting हो सकती है, इवन यहाँ पर इंडिया ने जो है, यहाँ पर उसके कितना warhead हो सकते हैं, उसको आप एस्टिमेट किया गया है, यह जो रिपोर्ट है, इस सिपरी के दौरा रिलीस की जा गई है, इस सिपरी जो है काफी important मिलेगा वो मिलेगा आपको Stockholm में, जो की student की capital है, अगला article यहाँ पर GM cotton से लेटेड है, तो यहाँ पर आप जान दे कि, जो हम यहाँ पर genetically modified जो organisms या फिर माली जो कोई भी plant कर समाल करते हैं, उसमें जो सरकार है, उसमें सिर्फ GM का जो BT cotton है, उसको सिर्फ approval दिया है, उसके अल माराष्टा में protest करना शुरू गया था, almost civil disobedience movement की तरह बात की जा रही थी, जहाँ पर BT cotton का एक और variant का समाल किया जाएगा, सबसे लिए बात करते हैं, उसमें जो हम यहाँ पर thurigenesis का समाल करते है, उसमें cry 1, AB, cry 2, BC जो है, इसका समाल किया जाता है, लेकिन अभी एक और उस बोला जा रहा है, कि हमारे existing laws, जैसे की seed act हो सकता है, environment protection act होता है, तो उसमें अगर आप ऐसा कोई भी GM crop का समाल करते हैं, जिसे जो है, validate नहीं किया गया है, GAC के द्वारा, तो आप आपकी ओपर charges लगाए जा सकते हैं, दूसरी के बारा में आप बताया जा रहा है, अब इसक को हाम ना करें, तो उस पर फोकस होता है, इस पर लग कमिटी का, अगली बात करते है, BT cotton की, जो existing version है, जिसका समाल यहाँ पर valid है, तो वो जो यहाँ पर उसका प्रोटीन है, यह आता है, बैसले सूरी जिनेस से, इसका फायदा यह होता है, कि इसमें जो प्रोटीन डेवलप किया गया है, इनका नाम बेसलिए आप देख सकते हैं, लेफ्टन जनरल फाइस हामिद, तो वही बताया जा रहा है कि कैसे relation रहे, उन्होंने कैसा कैसा काम किया historically, तो उस चीज़ को यहाँ पर डिसकस किया जा रहा है, लेकिन टॉर्स दाइन बताया जा रहा है, इंडिया को पताये कि इसमें जो fixed unemployment था, तो उसे implement करने से फिर्म सो कमपनी जो है, ले ओफ कर सकते हैं, वोकर्स को काफी असानी से, और अगला statement है कि आप कोई notice termination का देने की जूरत नहीं है, तो दोनों ही जो statement है काफी साथ correct है, तो इसमें जो है इसका answer मुझादा है बहुत 1 and 2, तो उ जो है जो uranium की stockpiling है, उसको यहाँ पर बढ़ाने वाला next 10 days में, तो almost 20% enrich कर सकते है अपने uranium को, इसको सोड़ा सा और समझ लेते है कि uranium enrichment होता क्या है, अब यहाँ पर जो natural uranium मिलता है, उसमें almost 0.75% 7% जो है, uranium 235 मिलता है, और यहाँ पर बात करते है 99.3% of uranium 238 जो है, यह enrichment की जुरत होती है, enrichment का मजब है कि हम यहाँ पर जो है, इस पर ले uranium का concentration काफी जाए बढ़ा देते हैं, ताकि जो fission काफी जाए वर्ल्टाइल तरीके से हो सके, लेकिन सिर्फ 20% की बात की जारी है, तो US भी काफी जाए जाए यहाँ पर पॉस्टिव है, कि इससे जो है आप economic page से NBFC से related है, basically यहाँ पर economic page से बार बर NBFC के उपर ही आर्टिकल आ रहे हैं, जो हमने और डिसकस किये हुए है, इसलिए मैंने कल भी डिसकस नहीं किया, तो यहाँ पर भी बात की जारी है, कि NBFC फोकस करने वाले हैं, लेकिन हमने एक आर्टिकल चार दिन पहले डिसकस कि जाता कि हम जो है, यहाँ पर simply bill out नहीं कर सकते NBFC को, क्यों, योगि इससे यहाँ पर उनका यहाँ पर एक moral hazard है, जिससे लगेगा, कि NBFC को लगेगा कि यहाँ पर कभी अगर पर भी problem होती है, तो गर्मन बिल आउट करी देगा, तो उस moral hazard से बचने के लिए, सरकार यहाँ सोथ समझ के step लेने की कोशिश करेगा, अगले हाँ पर GSP से लेट यह बता जा रहा है, कि यहाँ पर जाता कोई impact नहीं होने वाला है, तो हमने यहाँ पर generalize system of preferences है, उसके बार मनें डिसकस किया हुआ है, इसके अंधर काथ यहाँ जो developed country है, यह actually developing countries को मौका देती है, कि इंडिया को हटाने की बात कर दी है, लेकिन उससे कोई ज्यादा एफेक्ट नहीं आएगा, तो उसके बार में data दिया गया है, इसके अगर बात करेते हैं, जहाँ पर germs जोल्री की, तो उसका इंपक्त रहने वाला है, और फामस्टिकल जो product से उसमें काफी low impact रहने वाला है, आगले जो दो कुशने जिसका आँसर आप करेंट बाक्स में दे सकते हैं, पहला कुशने की बताईए, capital और currency क्या है तुवालू की और अगला कुशन है कि national sample space office जो है, ये कौन से ministry के अंदर work करता है, तो दोनों कुशन का आँसर आप करेंट बाक्स में दे सकते हैं, आशा क तो आपको वीडियो पसंद आए, thank you and have a nice day, जैहिन!